हाय एवरीवन, मैं वीरेंद्र कुमार आप सभी का अपने चैनल VKC Learning Point पर स्वागत करते हैं। आज हम सभी देखेंगे कि जब कोई प्राकलन तैयार किया जाता है तो उस प्राकलन के लिए कौन-कौन सी सामग्री, कौन-कौन से निर्माण पदार्थ होते हैं, उनका मापन तथा उनके भुगतान की जो इकाई होती है वह क्या होता है। ये जो टॉपिक हमारे होते हैं Quantity surveying and Valuation के अंतर्गत आते हैं, जो हमारे सिविल इंजीनियरिंग के छठे सेमेस्टर में पढ़ाया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। निर्माण सामग्री तथा निर्माण मदों के मापन और भुगतान की इकाई, जो विभिन्न प्रकार के हमारे निर्माण कार्य होते हैं उनके लिए, उस कार्य के लिए या कहा जा सकता है उस कार्य में विभिन्न प्रकार की सामग्रियों की भी आवश्यकता पड़ती है, सामग्रियों की आवश्यकता पड़ती है। इन सामग्रियों की मापन जो होती है वह भी विभिन्न इकाइयों में किया जाता है और उनके भुगतान जो किए जाते हैं वो भी उन्हीं मापन इकाइयों के अनुसार ही किया जाता है। जैसे कहा जाए कि हमको एक भवन बनाना है तो भवन बनाने के लिए ईंट का प्रयोग होना ही होना है, सीमेंट हुआ, बालू हुआ, तो ये सब प्रयोग में लाने ही लाने हैं। लेकिन वहीं पे यदि कहा जाए कि स्टील यानी इस्पात की ट्रस्ट बनाई जाए, इस्पात की कैंची बनाई जाती है, तो उस इस्पात की कैंची में अन्य अवयव प्रयोग किए जाएँगे। जैसे कह सकते हैं गार्डर हो गए या कोई एंगल हो गया हमारा या कोई प्लेट हो गया, लेकिन वो सारे जो होंगे हमारे स्टील के होंगे। अब जिस प्रकार से हमको निर्माण कार्य करना होगा उसी निर्माण कार्य के अनुसार ही सामग्री प्रयोग की जाती है और उसमें जो निर्माण के मद होते हैं वो होते हैं और जो भुगतान होती है इन्हीं निर्माण सामग्री या निर्माण मदों के आधार पर ही किया जाता है। तो इसके कुछ महत्वपूर्ण मद, उनके नाम और उनकी क्या इकाई होती है भुगतान की, ये देखते हैं। तो सबसे पहले इसमें दिया गया है ये मद क्रमांक हैं सारे। मद का नाम ईंट हो या फिर मृदा की टाइल हो, अगर इन दोनों का मापन की बात किया जाए तो वह मापन हमारा हज़ार में होता है। अब ये जो मृदा की टाइल होगी, जब इस टाइल का कोई निश्चित माप होगा, जब निश्चित माप होगा तब इसको संख्या में आका सकते हैं, हज़ार में मापा जाएगा। और जो इसकी भुगतान की इकाई होगी वह प्रति हज़ार के हिसाब से होता है। जैसे अगर बात किया जाए ईंट, ईंट यदि बाज़ार में लेने जाते हैं तो वहाँ पे एक हज़ार प्रति ईंट के हिसाब से दर बताया जाता है। या फिर सामान्यतः क्या करते हैं कि ट्राली, एक ट्राली के हिसाब से बताया जाता है, लेकिन जो ट्राली में ईंटों की संख्या होती है वह इसी एक हज़ार के गुणांक में ही रखा जाता है। ऐसे दूसरा मद है फर्शी व कांचित टाइल, यह भी हमारा सैकड़ा में मापा जाता है और प्रति सैकड़े में इसकी भुगतान की जाती है। वहीं पे यदि बात किया जाए चूना का, तो जो चूना हमारा होता है या कुंटल या फिर घन मीटर, इनमें मापा जाता है। और जो इसकी भुगतान की इकाई होती है प्रति कुंटल के हिसाब से या फिर प्रति घन मीटर के हिसाब से किया जाता है। वहीं यदि बात किया जाए सीमेंट की, तो सीमेंट का जो मापन किया जाता है वह बोरे के हिसाब से किया जाता है और जो इसकी भुगतान होती है वह भी बोरे के हिसाब से होती है। अब अगर देखा जाए तो जो एक बोरी सीमेंट होती है वह एक बोरी सीमेंट पचास केजी के बराबर होता है। तो इसको केजी में ना माप करके बोरी के हिसाब से भुगतान किया जाता है। जितनी बोरियां आप सीमेंट की खरीदते हैं उतने बोरी के हिसाब से आपको पैसे देने पड़ते हैं। वहीं अगर बात किया जाए कि पत्थर की गिट्टी हो, बालू हो, सुर्खी हो, सिंडर, राख या ईंट के टुकड़े हो, तो इनका मापन घन मीटर में किया जाता है और भुगतान जो होता है वह भी हमारा घन मीटर में ही किया जाता है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो ईंट था तो इसको हज़ार में मापा गया, जो हमारी ईंट थी, इस ईंट को हज़ार में मापा गया और भुगतान प्रति हज़ार के हिसाब से किया गया। लेकिन वहीं ईंट के छोटे-छोटे टुकड़े या रोरियाँ प्रयोग की जाती हैं तो उसका मापन मीटर क्यूब में और भुगतान प्रति मीटर क्यूब में किया जाता है। वहीं अगर बात किया जाए बिटुमिन, कोलतार, पथरीली कोयला, तो इनका जो मापन करते हैं वह टन में करते हैं और जो भुगतान किया जाता है वह प्रति टन के हिसाब से करते हैं। वहीं पेंट हुआ या रंग रोगन हुआ, यानी लिक्विड अवस्था में होगा, डिस्टेम्पर हुआ और वार्निश हुआ, तो इन सब का जो मापन किया जाता है वो लीटर में करते हैं। और ख़रीदारी करना हो या बेचना हो, जब भी भुगतान की आवश्यकता होगी तो प्रति लीटर के हिसाब से किया जाता है। वहीं सफ़ेदा हो, शीशा हो, कील हो या हुक हो, तो इनको केजी में मापा जाता है और जो भुगतान किया जाता है वह हमारा प्रति केजी के हिसाब से किया जाता है। यही जो शीशा है, अगर ये शीशे की एक पतली पट्टी होती है, जैसे अगर कहा जाए फर्श हमारा होता है, तो जब फर्श बनाया जाता है तो उन फर्शों में कांच की पतली पतली पट्टियाँ लगाई जाती है। अगर उस प्रकार से पट्टी लगाई जाती है तो उसको केजी में ना माप करके मीटर में मापा जाता है। और हम देखते हैं कांच हो, रिज हो, घाटी, गाटर, ईब बोर्ड, तो इन सबको मीटर में मापा। जैसे अभी बताया गया कि कांच यदि है तो कांच को केजी में मापा गया, लेकिन यहाँ भी कांच दिखाया गया, लेकिन कहा जा रहा है कि मीटर में मापा गया। तो कांच तो है लेकिन वहाँ पे प्लेट थी, और यहाँ पे क्या है, कांच की एक पतली ऐसी पट्टी होगी डेढ़ एम एम दो एम एम मोटाई की, जो कि फर्श बनाते समय टाइलों के बीच में रखा जाता है, जिससे कि जब तापमान परिवर्तन हो, प्रसार या संकोचन हो, तो उसको वह एडजस्ट कर ले। दूसरे नंबर पे है प्लाईवुड, लकड़ी के पटरे हों, तार की जाली हो, कारपेट हो, समतल करना हो, नहीं कोई भूमि सतह हो उसको समतल करना हो, व भूमि सतह की सफाई करनी हो या तख्ता बंदी करना हो, फार्मा बंदी लगाना हो, तो इन सब का जो मापन करते हैं वह वर्ग मीटर में, और जो भुगतान होती है वह भी वर्ग मीटर में ही किया जाता है।
प्लाईवुड लकड़ी के रेशे को दबा करके बनाया जाता है। ये पटरे हुए, पल्ले हुए, तार की जाली हुई, कारपेट हुआ जो फर्श वगैरह पे फैलाया जाता है। और कोई भूमि सतह हो, समतल करना हो, सफाई करना हो या तख्ताबंदी करना हो, तो ये सब हमारे वर्ग मीटर में किए जाते हैं और भुगतान प्रति वर्ग मीटर के हिसाब से किया जाता है। यहीं अगर कास्ट की बात किया जाए, प्रकाष्ठ या काष्ठ या लकड़ी, अगर कोई वृक्ष है या उनको काट करके छोटे-छोटे टुकड़े बनाए गए हों तो उनका जो मापन किया जाएगा वो हमारा किया जाएगा घन फुट में। लेकिन यहाँ पे प्लाईवुड या पटरे थे, इनको पतला कर दिया गया, एक निश्चित मोटाई में बनाया गया, तो सिर्फ इसको वर्ग मीटर में मापा गया। लेकिन वहीं पे लकड़ी का दरवाज़ा बनाया जाता या फिर लकड़ी का खिड़की बनाई जाती, तो इसका जब मापन किया जाता तो संख्या में करते कि कोई भवन है उसमें दरवाज़ों की संख्या कितनी है, या खिड़की लगाए गए कितनी खिड़की लगाई गई। और जब दरवाजे या खिड़की की खरीदारी करने जाते तो उसका जो भुगतान किया जाता वह भी एक दरवाजे या एक खिड़की के हिसाब से करते, या कह सकते हैं प्रति खिड़की या प्रति दरवाज़ा के हिसाब से भुगतान किया जाता। पत्थर हो, चट्टान हो, इसकी कटाई करना हो, मृदा कार्य करना हो, चूना कंक्रीट हो, ईंट चिनाई हो, आरसीसी कार्य हो, चूना सीमेंट गारा का मसाला हो, तो ये सब भी हमारे घन मीटर में ही मापे जाते हैं। और इसकी भुगतान की जो इकाई होती है वह प्रति घन मीटर होता है। जैसे ईंट की बात यहाँ किया जाए, यदि ईंट होगी मात्र ईंट, तो उसका मापन संख्या में किया गया या हजार में। जब वहीं पे ईंट के टुकड़े हुए तो उनका मापन घन मीटर में किया गया। और ईंट की चिनाई कर दी जा रही है तो भी मापन घन मीटर में ही किया जाएगा। इसके बाद हमारा है सीमेंट, चूना, मृदा का प्लास्टर, यानी कह सकते हैं सीमेंट का प्लास्टर किया गया हो, चूना का प्लास्टर किया गया हो या मृदा से प्लास्टर किया गया हो, डायडो बनाया गया हो यानी फर्श से कुछ ऊंचाई तक किया गया हो, स्कर्टिंग, टेप कार हो, फर्श या छत को तोड़ना हो, कोई चद्दर हो, उखाड़ना हो उसको, या कांच की पूर्ति करना हो, तो ये सारे जो हमारे किए जाते हैं वर्ग मीटर में किए जाते हैं और इसका जो मापन होता है यह प्रति वर्ग मीटर में मापन करते हैं। यहीं पे इस्पात के एंगल हो, टी हो, चैनल हो, सरिया हो, गार्डर हो, खंड हो, कोई भी इस्पात का खंड हो, इसको जोड़ना या काटना हो तो इसके लिए जो मापन की जाती है कुंटल में किया जाता है। जैसे अगर कहा जाए कि एक कुंटल है, एक कुंटल इस्पात है, इसको काटना है, हुक बनाना है, मोड़ना है, तो इसके लिए भी मापन कुंटल में ही किया गया। और जो हमारा लोहार होगा उसको यदि भुगतान किया जाएगा तो वह भी प्रति कुंटल के हिसाब से ही किया जाएगा। तो ये कुछ हमारे महत्वपूर्ण मद थे जिनका प्रयोग आगे अधिकतर किया जाता है और इन मदों से जो हमारे बी टी यू पी के एग्ज़ाम होंगे उसमें भी पाँच से सात मद पूछे जाते हैं और हर मद एक एक नंबर का कम से कम होता है कि मद, कोई मद बताइए, उसका मापन किस में करते हैं और उसका भुगतान किसमें किया जाता है। अब हम बात करते हैं विस्तृत प्राकलन तैयार करने के लिए आवश्यक डाटा। अगर कोई भी प्राकलन तैयार किया जाता है तो उस प्राकलन के लिए सबसे ज़रूरी होता है आरेख, यानी जो भी निर्माण कार्य किए जाने हैं, जो भी निर्माण कार्य किए जाने हैं, इसके लिए सबसे पहले ड्राइंग तैयार की जाती है। ड्राइंग को ही आरेख कहा जाता है। सबसे पहले ड्राइंग की आवश्यकता होगी। यदि ड्राइंग हमारा तैयार हो जाता है तो उसमें जो भी आंकड़े दिए गए होंगे उन आंकड़ों की आवश्यकता होती है और वो आंकड़े क्या किए जाते हैं, विशिष्टियों के अंतर्गत रखे जाते हैं। यानी जो ड्राइंग बनाई गई उस पे जो माप है या जो दीवार दिखाई गई, दीवार की चिनाई किस प्रकार से करते हैं, दीवार में कौन-कौन सी सामग्री प्रयोग करनी है, कितनी कितनी मात्रा में करनी है, ये सारा जो ब्यौरा होता है ड्राइंग शीट पे नहीं दिखाई जा सकती, क्योंकि ड्राइंग शीट छोटा होता है, उस पर ड्राइंग ही अधिक हो जाता है, उसके सभी आंकड़े ड्राइंग शीट पे नहीं दिखाई जा सकते हैं। तो इसके लिए विशिष्टियाँ तैयार कर लिया जाता है। तीसरे नंबर पे है दर अनुसूची। अब ये हमारा ड्राइंग तैयार हो गया, विशिष्टियाँ भी तैयार हो गई, लेकिन उसके मूल्य का निर्धारण करना होता है तो उसके लिए दर अनुसूची की आवश्यकता पड़ती है। जो दर अनुसूची होता है यह हमारा पीडब्ल्यूडी या सीपीडब्ल्यूडी प्रतिवर्ष शेड्यूल ऑफ रेट नामक एक बुक प्रतिवर्ष जारी करती है। उसमें उन सभी सामग्रियों का नाम और उसकी दर निर्धारित की गई होती है। उसी दर के अनुसार इसका प्राकलन या लागत ज्ञात किया जाता है। इसके बाद चौथे नंबर पे है निर्माण स्थल तथा स्रोत, यानी जो हमारा निर्माण स्थल है वह कहाँ पे है और उस निर्माण स्थल पे जो निर्माण कार्य चल रहा है उस निर्माण कार्य में होने वाले सामग्रियों की खपत कहाँ से प्राप्त करना है, यानी जो सामग्री उस निर्माण कार्य में लगेंगे वो सामग्री कार्य स्थल से कितने दूरी पे लाया जा रहा है या कहाँ से प्राप्त किया जा रहा है, इस पे भी प्राकलन तैयार किया जाता है। क्योंकि अगर नज़दीक होगा, यानी जो कार्यस्थल होगा, कार्यस्थल से और स्रोत जहाँ से सामग्री हमको प्राप्त हो रही है यदि नज़दीक है तो जो परिवहन होगा या सामग्री को लाने ले जाने में व्यय होगा वह कम हो जाएगा। लेकिन वहीं पे अगर यह दूर होता तो अपेक्षाकृत अधिक खर्च आता। तो इसको भी ध्यान में रख करके विस्तृत प्राकलन को तैयार किया जाता है। मापनी सेट, यानी ड्राइंग बनाते समय एक उपयुक्त मापने का प्रयोग करके ही बनाया जाता है, जिससे कि उसी मापने के आधार पे और क्षेत्रों में ड्राइंगें बनाई जाती हो। इससे क्या होता है कि जो ड्राइंग बना रहा है वो बना करके तैयार कर देता है, और जब वह ड्राइंग किसी दूसरे के पास जाती है तो एक निश्चित मापनी होने पर वह सरलता से इसको पढ़ सकता है और इस पे जो आंकड़े दिखाए गए हैं उनकी गणना भी कर सकता है। इसके अलावा कुछ आवश्यक प्रपत्र बनाए जाते हैं। जब कोई निविदा निकाली जाती है तो उसके लिए जो आवश्यक प्रपत्र तैयार किए जाते हैं वो भी प्राकलन बनाते समय आवश्यकता पड़ती है। तो ये सब हमारे थे आवश्यक डाटा जो कि विस्तृत प्राकलन तैयार करने के लिए आवश्यकता पड़ती है। यदि यह वीडियो आप सबको अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यह वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।